नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है हमारे चैनल में। बॉलीवुड जो आजकल बहुत ज्यादा सुर्खियों में बना हुआ है, हाल ही में ब्रह्मास्त्र मूवी जिसको लेकर इतना बवाल मचा, उसके बाद आई सनी देओल की चुप, जिस चुप मूवी ने गदर मचा दिया बॉलीवुड में। जिस हिसाब से बॉयकॉट का कल्चर चल रहा था, इसी बीच एक मूवी आती है चुप और ब्लॉकबस्टर की तरफ आगे बढ़ती जाती है। मात्र चार दिन हुए हैं और अब सोमवार की कमाई का आंकड़ा जो चुप मूवी का है वो भी सामने आ चुका है। दरअसल तेईस सितंबर को ये मूवी रिलीज हुई थी, सिनेमाघरों में आई थी जब नेशनल सिनेमा डे मनाया गया और पचहत्तर रुपए की टिकट इसका दाम फिक्स किया गया। जितनी भी मूवीज उस दिन थिएटर में चली सब जगह जो है पचहत्तर रुपए का दाम जो है वो फिक्स किया गया था हर एक मूवी के लिए, हर एक थिएटर के लिए और हर एक शो के लिए। और वहीं आपको बता दें कि चुप मूवी को लेकर जो क्रिटिक्स हैं उनकी तरफ से काफी पॉजिटिव रिएक्शन देखने को मिला, काफी पॉजिटिव रिव्यूज आए हैं। वहीं दर्शकों का खूब सारा प्यार जो है इस चुप मूवी को मिल रहा है। कहानी इतनी अनोखी बनाई गई है आर बाल्की की तरफ से कि दर्शकों को जो है वो खींचा चला आ रहे, दर्शक जो है वो खींचे चले आ रहे हैं खुद ही थिएटर की तरफ। और अगर बात की जाए जिस हिसाब से ओपनिंग हुई थी, तीन करोड़ से ज्यादा पहले दिन कमाए थे, उसके बाद दूसरे दिन बारिश की वजह बताया जा रहा है कि थोड़ी सी कमाई जो है उसमें कमी देखने को मिली थी। शनिवार के दिन दो दशमलव जीरो सात करोड़ की कमाई हुई थी और वहीं तीसरे दिन सवा दो करोड़ रुपए की कमाई हुई। वहीं अब चौथे दिन जैसे ही शुरुआत हुई हफ्ते की, वीकडेज की शुरुआत हुई, सोमवार के दिन ये कमाई का आंकड़ा थोड़ा सा नीचे गया, इसमें गिरावट देखने को जरूर मिली है। मात्र पचासी लाख रुपए कमाए हैं चुप मूवी ने सोमवार के दिन। ये जितनी एक्सपेक्टेशन की जा रही थी उससे हालांकि थोड़ा कम है, लेकिन अगर बात की जाए तो इस मूवी का बजट था मात्र दस करोड़ रुपए और अब तक इन चार दिन की कलेक्शन देख ली जाए तो चार दिन में कुल मिलाकर के सवा आठ करोड़ रुपए यहां पर चुप मूवी कमा चुकी है। तो जहां एक तरफ इतना बॉयकॉट का कल्चर चल रहा है, उस बीच एक मूवी आना और सनी देओल की वापसी करना, गदर टू से पहले एक ट्रेलर जो सनी देओल ने दिखाया है उसको दर्शकों का इतना ज्यादा प्यार मिलना। I am D B की अगर आप रेटिंग देखेंगे तो लगातार आठ दशमलव आठ, आठ दशमलव नौ, आठ दशमलव सात इसी के आसपास बनी हुई है, जो कि द कश्मीर फाइल्स के बाद सबसे ज्यादा रेटिंग किसी भी बॉलीवुड मूवी को मिली है। और बाकी मूवीज की अगर बात की जाए जो इस बीच में जो मूवीज आई हैं वो हालांकि इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाई, लेकिन अगर बात की जाए चुप मूवी की, इसको सुपरहिट की श्रेणी में डाला जाएगा। जैसे ही इसका जो बजट है वो बजट से जो कमाई है वो जैसे ही उस आंकड़े को छू जाएगी उसके बाद इस मूवी को सुपरहिट की श्रेणी में डाल दिया जाएगा। और दस करोड़ रुपए के बजट में बनी है मूवी, सवा आठ करोड़ रुपए चार दिन में कमा चुकी है। और ऐसा माना जा रहा है कि अगर आने वाले तीन चार दिनों में इसी तरह का अगर ट्रेंड बना रहता है तो भी ये जो वीकेंड है, ये वीकेंड आने से पहले पहले ये मूवी अपने बजट को क्रॉस करके, मात्र एक से दो दिन में अपने बजट को क्रॉस करके जो प्रॉफिट है वो कमाना शुरू कर देगी और सुपर हिट की लिस्ट में शामिल हो जाएगी, जो अब तक ब्रह्मास्त्र नहीं हो पाई है। 18 दिन हो चुके हैं ब्रह्मास्त्र मूवी को रिलीज हुए, लेकिन उसके बावजूद अपने बजट से पीछे चलते हुए इंडियन सिनेमा की बात की जाए तो मात्र अभी तक 250 करोड़ के आसपास की ही जो है कमाई कर पाई है ब्रह्मास्त्र मूवी। लेकिन वहीं अगर बात की जाए चुप मूवी की, 10 करोड़ के बजट में बनी, इतनी देर दो हफ्ते बाद उस मूवी को रिलीज किया गया, 23 सितंबर को सिनेमाघरों में आई। सबसे बड़ी बात कि चुप मूवी की इतनी ज़्यादा प्रमोशन नहीं की गई थी, प्रमोशनल एक्टिविटीज़ कम थी बाकी फिल्मों की तुलना में। अगर बात की जाए तो फिल्म से पहले जो क्रिटिक्स को दिखाई जाती है मूवी रिव्यू के लिए, वो इस बार दर्शकों को दिखाई गई थी और जब दर्शकों को दिखाई गई तो 10 मिनट के अंदर 11 शहरों के थिएटर पूरी तरह से हाउसफुल हो चुके थे। और एक सफलता की कहानी यहाँ पर लिखते हुए आर बाल्की इस बॉयकॉट के कल्चर के बीच, जिसको लोग जो है आने वाले समय में बिल्कुल याद रखेंगे, जब एक तरफ इतने बड़े-बड़े एक्टर्स को लेने के बावजूद, इतनी बड़ी-बड़ी मूवीज, इतने हाई बजट की मूवीज बनाने के बावजूद एक तरफ जहां मूवीज सुपर फ्लॉप जा रही थी, वहीं सेल्फ मेड एक्टर्स को लेकर के, चाहे वो Dulquer Salmaan हो, श्रेया हो, जिन्होंने बेहतरीन अभिनय किया है इस मूवी में, साथ में सनी देओल ने वापसी की है एक पुलिस ऑफिसर के रूप में, कैसे एक ब्लॉकबस्टर मूवी इस बीच में आती है, जिसकी सबसे मुख्य वजह है कहानी, स्क्रिप्ट, कहानी की यूनिकनेस, डायलॉग्स, जो डायलॉग्स लिखे गए हैं वो एकदम शानदार हैं, बेहतरीन डायलॉग्स लिखे गए हैं, कहानी एकदम ज़बरदस्त लिखी गई है मूवी की। यही एक मुख्य वजह है कि दर्श-, दर्शक जो है वो खींचे चले आ रहे हैं थिएटर्स की तरफ। और अब ऐसा बताया जा रहा है कि सवा आठ करोड़ कमाने के बाद ये जो है दो दिन के अंदर अपना 10 करोड़ का जो बजट का आंकड़ा है उसको छू लेगी, क्योंकि अगर बात की जाए जो 75 रुपए की टिकट की गई थी उसके बाद उस ट्रेंड को देखते हुए, क्योंकि खचाखच उस समय थिएटर भरे हुए थे, दर्शक पहुंच रहे थे, कोई भी सीट खाली नहीं दिखाई दे रही थी, उसी ट्रेंड को देखते हुए ऐसा फैसला किया गया कि नवरात्रि पहले दिन से, नवरात्रि के पहले दिन से 26 सितंबर से लेकर के 29 सितंबर तक, यानी कि 4 दिन के लिए ब्रह्मास्त्र फिल्म, चुप फिल्म और धोखा फिल्म, इन तीन फिल्मों की जो टिकट है वो 100 रुपये इसका दाम रखा गया, जो कि नॉर्मली 250 से 300 रुपये या कुछ कुछ थिएटर्स में 400 रुपये तक भी रहता है। ये देखा गया कि जब 75 रुपये टिकट के दाम किए गए थे सिनेमा डे के दिन, तो उस दिन किस हिसाब से दर्शकों का जो फुटफॉल था वो ज़्यादा बढ़ा थिएटर की तरफ, और उसी ट्रेंड को देखते हुए ये फैसला लिया गया कि आने वाले 4 दिनों के लिए 100 रुपये की टिकट की जाएगी। तो यानी कि जो 85 लाख रुपए कमाए भी हैं, इसमें भी दर्शकों का फुटफॉल जो है वो काफ़ी ज़्यादा रहा, लेकिन क्योंकि टिकट के दाम कम थे इसीलिए जो है वो आंकड़े मात्र 85 लाख रुपए हमें देखने को मिल रहे हैं। लेकिन अगर बात की जाए तो ये मूवी एक ब्लॉकबस्टर की तरफ बढ़ती हुई और दर्शकों की उम्मीद अब सनी देओल से और ज़्यादा बढ़ती हुई कि गदर 2 से पहले जो उन्होंने अच्छा कमबैक किया है, तो गदर 2 में हमें इसी हिसाब से वो तारा सिंह क्या फिर से देखने को मिलेगा जो गदर के फर्स्ट पार्ट में देखने को मिला था। काफ़ी सालों के बाद गदर 2 आ रही है और इसका पहले से ही इतना ज़्यादा क्रेज़ है। हालांकि ये खुद सनी देओल ने ये बताया था कि 2023 के पहले क्वार्टर में गदर टू आ सकती है, लेकिन उससे पहले ही दर्शकों के मन में इतना इंतजार है, बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। Dulquer Salmaan जो इस मूवी में अभिनय कर रहे हैं, उन्होंने भी गदर टू को लेकर कहा था कि लोग काफ़ी उत्सुक हैं सनी देओल को ऑन स्क्रीन देखने के लिए। लेकिन अगर बात की जाए ऑन स्क्रीन जब सनी देओल आए चुप मूवी के जरिए, सनी देओल के साथ साथ उतनी ही बेहतरीन परफॉर्मेंस Dulquer Salmaan की थी और साथ में जो एंटरटेनमेंट रिपोर्टर का रोल कर रही थी इसमें श्रेया, उन्होंने भी ज़बरदस्त जो है अभिनय करके दर्शकों का दिल जीत लिया है। और यही एक मुख्य वजह है कि चार दिन के अंदर ही 10 करोड़ के बजट से बनी मूवी अपने 80 फीसदी से ज़्यादा बजट का आंकड़ा जो है वो पूरा कर चुकी है और एक से दो दिन में ये अपने जो प्रॉफिट है उसकी तरफ आगे बढ़ जाएगी। लेकिन क्या ब्रह्मास्त्र मूवी तब तक अपने 410 करोड़ के बजट तक पहुंच पाएगी या नहीं, ये एक बड़ा सवाल है। और अगर बात की जाए इसमें मूवी क्रिटिक्स जो तरण आदर्श हैं, लगातार एक्टिव रहते हैं सोशल मीडिया पर, उन्होंने भी इसको लेकर एक पोस्ट किया और उसमें लिखा कि चुप का जो पहला वीकेंड है वो एकदम डिसेंट रहा, अच्छा रहा। और अगर बात की जाए उसमें फ्राइडे को क्योंकि पचहत्तर रुपए की टिकट थी तो दर्शकों का फुटफॉल ज़्यादा रहा। और उसके बाद तरण आदर्श ने उसमें लिखा कि सेकंड और थर्ड डे यानी कि जो शनिवार और रविवार का दिन रहा उसमें भी मूवी ने ज़बरदस्त ट्रेंड किया। और अब देखना होगा कि आने वाला जो वीकडे शुरू हो रहा है यानी कि सोमवार से लेकर के गुरुवार तक मूवी आखिरकार किस तरह से परफॉर्म कर पाएगी, क्योंकि इस समय अगर स्क्रीन्स की भी बात की जाए तो ब्रह्मास्त्र की तुलना में काफ़ी कम स्क्रीन्स मिली हैं चुप मूवी को। उसके बावजूद काफ़ी अच्छा यहाँ पर प्रदर्शन देखने को मिल रहा है, क्योंकि इसका जो ट्रेलर है वो भी बहुत पहले नहीं रिलीज़ किया गया, कुछ हफ्ते पहले ही आया था। और इसका अगर बात किया जाए तो कहानी को लेकर के पहले इतना ज़्यादा नहीं बताया गया कि हमने इसमें इतने टाइम लगाया, इसमें इतनी मेहनत की, जैसा कि हमें ब्रह्मास्त्र मूवी में देखने को मिला। बार बार आकर के ये कहा जा रहा था मीडिया में कि हमें 10 साल लग गए मूवी बनाने में, 11 साल लग गए मूवी बनाने में। विजुअल इफेक्ट्स को अगर छोड़ दे ब्रह्मास्त्र मूवी के, तो उसके अलावा कहानी की अगर बात की जाए तो कहानी इतनी स्ट्रांग नहीं दिखाई दी, भागती हुई कहानी दिखाई दी। और अगर बात की जाए उसमें जो डायलॉग्स लिखे गए, डायलॉग्स दिए गए, वो डायलॉग्स भी कुछ खासा दर्शकों को प्रभावित नहीं कर पाए जितना चुप मूवी के डायलॉग्स ने दर्शकों का दिल जीता है। तो वहीं देखना होगा कि आने वाले दिनों में अब कब तक आखिरकार ये चुप मूवी उस 10 करोड़ के बजट के आंकड़े को पूरा कर पाएगी। इसको लेकर आपकी क्या राय है कि क्या ब्रह्मास्त्र पहले अपने 410 करोड़ के बजट तक पहुंचेगी या फिर चुप मूवी जो मात्र 10 करोड़ के बजट में बनी है और अच्छी कहानी दी गई है आर बाल्की की तरफ से। पैसों के आंकड़े एक अलग चीज है कि आप 410 करोड़ में बनाएं, आप 10 करोड़ में बनाएं, आप 1 करोड़ में बनाएं या 100 करोड़ में बनाएं, वो जो कहानी लिखी गई है, कहानी की जो यूनिकनेस है, उससे दर्शकों का दिल जीतना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो चुप मूवी ने आखिरकार करके बताया कि कम बजट में भी आप किस तरह से दर्शकों का दिल जीत सकते हैं और उस मूवी को ब्लॉकबस्टर बनाने की तरफ आगे बढ़ सकते हैं। तो इसको लेकर आपकी क्या राय है? जो अभी आंकड़े चल रहे हैं, क्या ये कितने दिनों में सुपरहिट का टैग जो है इस मूवी को मिल जाएगा? इसको लेकर आप की जो भी राय आप हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं और उससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।